नमस्कार दोस्तो स्वागत हैं आप सभी का हमारे चानल A2Z Speed News में दोस्तो भारत और स्रिलंका के बीच तीन मैचों की T20 सिरिस का पहला T20 मैच 25 जुलाई रविवार को कोलंबो के आर प्रेमदासा क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा इस मैच को आप भारते समय नुसार रात 8 बजे से देख सकेंगे इस पहले T20 मैच का सीधा प्रसा रण सोनी नेटवर्क पर 5 अलग-अलग भाशाओं में किया जाएगा सोनी 10-1 में आप इसे अंग्रेजी कोमेंटर के साथ देख सकते हैं वही सोनी 10-3 पर आप इस मैच को हिंदी कोमेंटर के साथ देख सकेंगे वही इस मैच की लाइव स्क्रीमिंग का मज़ा आप सोनी लिव आप पर भी उटा सकते हैं पिछ रिपोर्ट कोलम्बो के आर प्रेमदासा क्रिकेट स्टेडियम की पिछ बले बाजो के लिए काफी अच्छी मानी जाती है गेंद बाजो के लिए इस पिछ पर मदद नहीं रहती है इस मैदान पर डिव आने का भी चांस रहता है अगर मैदान पर डिव आई तो इसका फायदा बाद में बल्लेबाजी करने वाले टीम को मिलता है इस पीच पर जितने भी मुकाबले खेले गए है उसमें से अधिक तर मुकाबले हाई स्कोरिंग रहे है एसे में यह मुकाला भी एक हाई स्कोरिंग मैच होने की उमीद है भारत और स्रिलंका के बीच अब तक कुल 19-20 मैच के लिए गया है जिसमें से 13 मैच में भारतिय टीम जीते हुए है तो वही 5 में स्रिलंका के टीम को जीत मिली है दोनों टीमों के बीच एक मुकाबला बे नतिजा रहा है आकडे के लिहाज से भारतिय टीम हमेशा ही स्रिलंका पर भारी पड़ रही है इसलिए इस मैच की प्रबल दावेदार भी भारतिय टीम ही नजर आ रही है भारत की संभावित प्लेंग 11 स्रिलंका की संभावित प्लेंग 11 अविश्का फर्णांडो मिनोद भानुका विकेट कीपर भानुका राजपक्चा धननजय डीसिलवा चरित असलंका दाशुन चनका कप्तान दोस्तों आपको क्या लगता इस मुकाबले में कौनसे टीम जीत सकती है आपका जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताए धनावाद